देरादुन से मात्र 16 किलमेटर दूर गंदक के पाने के लिए प्रसिद एक जर्णा है जिसका नाम है सहस्त्र धारा यहाँ पर प्राकरती रूप से तराशी की चोटी चोटी गुफाएं हैं परंदु आप जब इन में प्रवेश करते हैं तो असंखे चोटी चोटी धाराएं बैहती हुई आपका स्वागत करती हैं इसलिए कहलादा है यह स्थान सहस्त्र धारा गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स गुट मॉर्निंग फ्रम दे विलेज काल भट्टा गल रात हम लोग धनौल्टी से यहाँ लेट पहुचे और काफी ठक भी गय थे तो बजाए देरादुन जाने के हम यहीं रुख गए यह सुमन होमस्टे करके चोटा सा रेस्टरॉन होटे थकावट के कारण रात में नीन बहुत अच्छी आई कितनी प्यारी सुबह है सामने से सुर्य भ्यवान अपने दर्शन देने को आतुर अब सुबह सुबह फ्रेश होके निकलेंगे देरादुन के लिए मौसम में ठंड़क तो है यहाँ पर और देखिए दिन की शुरुवात कितनी अच्छी है नीला आसमाँ अब हम लोग थोड़ा देर ही चलें थे कि भहिया पेंट से आवाज आगी लगिये भूख लगाओ ब्रेक भहिया लगाओ जगा भी बहुत सुंदर है यहां रुकते है नाश्ता करने के लिए यहां हम सुबह सुबह रुक गया है जी पेट पूजा करने के लिए येस नीचे आवाज आ रही होगी आपको कल-कल करता हुआ पानी बह रहा है दूर देहरा दून का पूरा व्यू दिख रहा है इडिज़ जलिए सिंपल और अमेजिंग व्यू आफ दून गली अभी सूरज सामने है तो आपको व्यू क्लियर ने आएगा जाके दिखाता हूं आपको की रेस्टरॉं कैसा है इसकी प्रपेशन कैसी है इसका नाम है दून व्यू विद गोल्डन रॉक रेस्टरॉंट यह सारे रेस्टरॉंस हैं और खड़े किसमें सिल्ट्स हैं और जहां मैं खड़ा हूं इसके नीचे देखो आप कितना सुन्दर अगर यहां से कोई गिर जाए तो नीचे बिल्कुल नहीं जाएगा वह जाएगा उपर सीधा उपर वाह बहुत अच्छी जगा मिली हमें यह नहीं बता कि नाट्सा कैसा बनेगा लेकिन एस सच फील इस गुड़ हम लोग अभी चले इते बट्टा से आइधिक दून दून नाश्ता कर लेते हैं फिर चलेंगे आगे सैस्त धारा मुझे डाउट था लेकिन लोकेशन जी इतनी अच्छी है नाश्ता भी अच्छा मिला बिल्कुल घर जैसा और रेट्स बिल्कुल रीजनेबल हैं आप यहां हो तो यहां रुक के एक बार नाश्ता ट्राई सरूर करन नाम तो मैंने आपको बता ही दिया है तो हम पहुंच गए हैं जी सहस्त धारा बहुत साल बाद में आया तो सारा रंग रूप इसका बदला हुआ है यह देखिए जल की धारा बहती हुई वह पीछे भी कोई स्थान दिख रहा है आगे जाती है अब में पॉइंट पर चलें जहां से धाराएं निकल रही है तुम्हारा प्यार चाहिए मुझे जीन के लिए सहस्तर धारा गंधक पानी धर यह है देखे गुरू दुरुणाचारे जी की मूर्थी और यह है वो जगह जिसको आप कहते हैं सहस्तर धारा देखे सहस्तरों धाराएं निकलती हैं यहां से संक्य धाराएं और एक लाइन में बहरी है ऐसा भी नहीं की पानी इकठा गिर रहा हो पॉल हो नहीं हर लाइन को आप अलग से महसूस कर सकते हैं अपने नाम को वर्ड वर्ड डिफाइन करता वा यह प्लेस सहस्तर धारा विर्ड वर्ड पानी को पहाड़ों की गोद से शैस्तरों धाराएं बेहती हुई नीचे आ रही हैं और यह यह प्लेड पानी नीचे आप लाइं द्यान से चलना चाहिए है यहां पर क्योंकि जगह हो गई है लोग अपना नीचे पानी में ना रहे हैं पानी की धराएं बहुत तेज हैं अगर आपको शौक है यहां के नहाने का तो यह देखिए यह सब चेंजिंग रूम्स आपके लिए अविलेबल है मात्र दस रुपर लगते हैं यहां से यह कंटेनर्स बना रखें आप आईए चेंज करने चेंज कर लेजिए और अपना नहाद हो के इंज्वाए करके यहां से जाएं तो यह दोंट फिल अंबार्स है तो ऐसा अभी तक तो मुझे लगा है देखिए लिखा भी हुआ है लेड और आप भी यहां होगे तो for some time you can have one or two hours एंज्वाइमेंट हीर उपर as usual पहाड़ है सुर्य देवता की रेज च्छन के आ रही है यह कुछ होटेल्स भी आ यहां पर नीचे लोग इंज्वाए करते दिख रहे हैं देखो जी और कुछ होना हो और वह पीछे देख़ा आप वह है चाई का ठेका है यह लॉकर्स यह है चेंडिंग रूम और यह है लॉकर्स यहां के बच्छे फिलिंग तो अच्छी आ रही है और अब भी पता क्या है मौसमी ठंडा है ना अच्छा लग रहा है क्या कर रहे हो यह वही गुफा है जहां पर हम सन 2015 में आये थे और आपने यहां पर फोटो ली थी इसके अंदर देखो गनेशी बैठे में वह सामने जो कुंड बना देख रहे हैं आप लोग वहां से पानी पी रहे हैं हैं कोई लोग लेके जा रहे हैं वह है गंदक का पानी जहां एक कुंड में स्टोर करक है इस पानी की मेडिसिनल बैलिस बहुत जाद है इससे स्किन के डिसीज दूर होते हैं थोड़ा सा पीले तो शायद पेट भी ठीक होता है पर शायद लेकिन मेरी बात मानने से पहले आप लोग एक्सपर्ट से कंसर्ट कर लें और मैंने सुना है कि ये स्किन के लिए और पेट के करने में आपके अब और यातरी यहां से गए हैं वो बतातो हैं कि उपर गुफा है कि उपर है रही और लेकिन यह कि वार्ट स्पोर्ट से हैं और गुछ है या नहीं मुझे दिख रहा है यहां पर सश्तितार हमें वार्ट पोड़ एक्तिविटर भी हैं पानी से कूथ के भ इसलिए आठ नो सालों में इस एरिया का बहुत एक्सपैंशन हो गया इसके मतलब एक दिन तो आप यहां अच्छे से गुजार सकते हो बच्चों के साथ, फैमिली के साथ, और यंग कपल आए तो, उनके लिए तो स्पेस ही स्पेस है, बस एक आंथ नहीं है, उसके लिए वियर स्वारी नीचे लोग पानी में इंज्वाए कर रहे हैं, हम भी चलें ये हसी वादिया, ये खुला आसमा, आ गए हम कहां, ए मेरे साजना इन बहारों में दिल की कले खिल गई, मुझे तुम जो मिले जिन्दगी मिल गई वाव, नाइस, लोग एक गुफा हो रहे हैं आपर, मैं आप तो दिखाता हूँ अब मैं ढून रहा हूँ कि नीचे जाने का रास्ता कुन सा है? क्या आपायँ कि शौुण है यह यह आप सियूूण यह थ tender कर दिखाता है तो मैं आगया हूं इस पार और मेरे पार्टनर्स रह गए उस पार तो है तो है यह इस सर इस वाट से सहस्दरा इस आल अल अल अब तो मैं क्या गटता हूं बैठके यहां पर आपने जूते उदारता हूं लो जी हम भी आ गए है यहां पर हम बैठेंगे अब पाने के अंदर पाउं डाल गए वाँ छंडा पानी मज़ा ही आ गया है कैसा निर्मल लगता है यह बहता बहता पानी देखो एक बात है यह सामने देख रहे हैं यह क्या दिखाते हमें एज दस दर नंबर यह आंटी की उमर देखें और शी इस तेल एंजुआईंग बहुत मज़ा रहा हैं इंजुआई करते रहें यह इन होटल्स की में बात कर रहा था अगर यह आसपास होटल्स ना होते और समझे ऐसे पहारी होते तो आपको लगता नहीं है कि इसकी ब्यूटी डबल हो जाती है आप मुझे कमेंट्स करके बताना कि मैं ठीक सोच रहा हूं या गलत पत्तर से टक्रा टक्रा कर चाली चले मस्तानी हो लोटा भर ले जाओ मैं आप अभी समझ जाओ इस थान पर श्री ग्रोण दुर्णाचारे जी ने भगवान शंकर की तपसा की थी इसी नाम से इस थान को श्री ग्रोण गुफा मंदिर के नाम से जाना जाता है यहां पर मंदिर के उपर से हजारों धाराएं गिरती है हां देखा हमने अभी जहां गुरु दुरोण की पतिवा लगी थी यहां पर गंधक का प्राचीन सोथ है जिसके जल्स के सेवन से चर्म रोग वा पेट के रोग दूर हो जाते हैं और लिखा है जी मंदिर का रास्ता यहां से है तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको यह वर्चॉल टूर फ्रॉम देरदून टू सेस्तधारा मुझे उबीद है सफर में आपको अनन्द आया होगा एस उजल मेरे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को थोड़ा से सुपोर्ट कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए कमें केश्वर महादेव मंदिर की दूरी यहां से पड़ेगी हमें लगबग 19 किलोमेटर इस मंदिर का भी बहुत नाम है बहुत धार्पिक महत्ता है इसकी यहीं आके मुझे पता लगा तो चलिए चलते हैं फिर देखते हैं महादेव की महिमा और उनका एक और पवित्र स्थान यहां तक बने रहने के लिए बहुत बर शुक्रिया थैंक यू स्टे टून अब मिलते हैं आपसे तपकेश्वर महादेव मंदिर में थैंक यू वरी मच जल टबग रहा है और भगवान शीर का जला भी शेख हो रहा है अर्मान जी की विशाल पतिमा कर दिए कर सकत्व